सुहेग आए सलाम नमस्ते गुल मॉर्निंग उड़ गया हूं मैं सोकर टाइम हो गया है साथ बसकर पांच मिनट और जमना पुरसाद भाईया आज आने वाले थे तो मैं एकस्पेक्ट कर रहा था आज मॉर्निंग 19 को आ जाएंगे वो बट नहीं आए तो उड़ रहा हूं होत जाव पर के आटी ओफिस होते हैं रेडी सो गाइज रेडी हो गया हूं ब्रेकफास्ट में मैंने सिर्फ दूद पी आया क्योंकि आज गर चला जाओंगा तो चलते हैं स्कूल रेडी है हमारी जावा और निकल रहे हैं स्कूल के लिए आज मैं सोच रहा हूं थोड़ा जल्दी निकल जाओंगा क्योंकि मुझे आर्टी ओपे अप्रॉक्सिमेटली 2.30 पहुंचना है तो थोड़ा जल्दी निकल जाओंगा स्कूल से आज टाइम हुआ है एक बज़ कर 25 मिना डार मैं स्कूल आज मैं स्कूल से जल्दी निकलना हूं क्योंकि मुझे आर्टी ओ में थोड़ा काम है और तीन बज़े तक वहां पहुंचना है तो गाइस देख सकते हैं आप कितनी भेंकर क्रॉसिंग पर जाम है और चारों तरब से गाड़ियां लगे हुए हैं मतलब बाइक के निकलने की भी जगए नहीं रखते हैं यह लोग समझे नहीं आता यार कैसी का ड्राइब करते हैं नहीं निकल पाएगी गलत आगया हूं मैं चलो थेंग गॉड निकल तो गया है साइड से भी देखते रही है बैसे कैसे बाइक निकल जाती है तब कार से आना बहुत रिस्की रहता है पता नहीं कब तक ब्रिज कंप्लीट हो पाएगा तब जाके सुकून में देगा देखी रखते हों निकलने की जगए हैं नहीं तो बाइक है थोड़ा निकल जाती है कि अ निकल गई भाई अब पहुंच किया हूँ मैं बरेली मोड और बरेली मोड पर मैस ले आया हूँ क्योंकि कि मेरा कजिन है उसको भी आर्टी को ऑफिस में थोड़ा काम है तो वह साथ में जाएगा तो वह गाउं से आ रहा था तो मुझे यहां पर मिलेगा तो वैसे तो मैं लेट हो गया हूं थोड़ा टाइम जो हुआ है वह तीन बज़ गए मुझे यहीं और तीन से पांच के बीच में थे रहा है मेरा काम काम क्या था वो मैं आपको बताएंगा लास्त में आप वीडियो पर बने रहें वीडी लोकार करें वेल आइकपन को प्रेस करें चैनल को सब्सक्राइब करें तो अभी तो आई तिंक मुझे उसका बीड करना पड़ेगा यहां पर कि उसकी ती कॉल नहीं आई है कि वह भी पहुंचा या नहीं पहुंचा है चलिए साइड में खड़े ओकर करते हैं उसका इंतिजार हो तो गाइस आ गया है कजिन ब्रदर और निकल गये हैं साजावापुर के आर्टीयों के लिए तो मिलते हैं अब हम आर्टीयों पर यह मेरा कॉलेज है जहां से मैंने ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट की है यह देख रहा है आपको रेड कलर की बिल्डिंग यह तो गाइस आ गया हूं मैं आर्टीयों अब बात करता हूं उस बंदे से लेट हो गया चलते हैं अभी अंदर अगया ज़िए अपना बनवाना था जो मेरा लाइसेंस था ड्राइविंग लाइसेंस वह कहीं गुम हो गया है मुझे ना उसका नम्बर याद आ ना कुछ याद था तो मैंने यहां कॉंटेक्ट किया था उन्हों ने कहा था आप ऐसा केजिए निउ अप्लाई कर दीजिए नया लाइसेंस क्रीट हो जाएगा और उसमें तो चल लाएं है अब घर पर आ गया हूं बाहर तो गाइज यहां हमारा काम जो था विदिन फाइब मिनेट्स कंप्लीट हो गया था तो अब हम निकल लाएं बापस घर के लिए तो पहुंसते हैं घर इस फाइनली टाइम हुआ है छे बचकर उनचास मिनट आ गया हूं घर पूरा दिन आज रोड पी गया है तो चलते हैं बंदर तो आगी है ममी जी गेट खुलने तो गैस टाइम हो गया है एट फिप्टीन आकर मैं सो गया था काफी थकाना गई थी काफी रफ ड्राइविंग हो गई थी क्योंकि जगह से मैंने शॉट कट लिया था वहां पर काफी रफ रूड थी तो जिस वज़े से थकाना गई थी तो ड्रस में पेम हना चाट हो गया था फिर मैं आकर सो गया हूं तो अभी उठाओ डिनर करने के लिए करूंगा डिनर उसके बाद एडिटिंग करनी है काफी लेट नाइट एडिटिंग करनी होगी क्योंकि आज काफी सारा स्टफ है और तो पहले तो करता हूं डिनर तो गाइस अब करने जा रहा हूं मैं एडिटिंग और अगर आपकी लेटिंग लाइस लाइसेंस और ड्राइविंग लाइसेंस कोई भी कोई रही है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में डॉप कर सकते हैं मैं डेफिनेटिल उसका अंसर और बिल्कुल सही सेलुशन नहीं बताऊंगा तो एंड अप करता हूं आज के इस ब्लॉग को मिलते हैं कल के न्यू ब्लॉग में तिल दें टेकर आफ यॉर सेल्फ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वेल आइकन को प्रेस कीजिए चैनल पर अपना प्यार बनाए रखें बह